तो आज में आपको इसके रोग रहा दिफागी हूँ इस ग्राप वैसे तो यह obvious है कि MC के उसमें ग्राप नहीं आएगा लेकिसे फॉरा नोलेज आपको आना चाहिए इस ग्रापम कैसे ग्रापम कैसे ग्रापम करते हैं जैसे कि हमने लास पोशिन में गिया था लास्ट वीडियो में गिया था तो सल्यूशन कैसे निका लिए थी हमने अगर एक्स की वैडियू वान है तो स्वाय की वैडियू 1 को करने तो x की आजाएगा 1 प्रस 150 मृटकी बेरे अब क्या आता जो solution है उसमें पहले x और फिर y का नहीं है सिमिर अगर y 0 है तो x की value क्या आ जाएगी 0 plus 2 means 2 0 अगर y 2 है तो x की value क्या आ जाएगी 2 plus 2 means 4 2 अब 3 1 2 0 4 2 इसे हम किस पर represent करेंगे ग्राफ किसे गणाते है तहले y-axis x-axis वर्टिबल लाइज काल y-axis and horizontal line is called x-axis x-axis we have to put maximum number of x So, 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Point क्या है? x3, y1, x3, y1, भी आ गया आपका 3, 1, x2, y0, x2, y0, x4, y2, x4, y2, x4, y2. Now, join these lines. तो ये जो line आए हमारी ये किसे represent कर रहे है? x-y is equal to 2, this is the formation how we draw the graph. This is for the Cartesian plane, axis, y axis, that is the reason. तो हमने क्या कि अब points, सबसे पहले हमने point निकाले graph के, और point को हमने graph पे represent किया और भाहा से हमने उसका solution find. चलिए, next question भी चलती है, the taxi fjard in a city is as for, एक शहर का taxi fjard किराया बता रखना है, for the first km की पहले km की लिए तो 8 रुपिस लगता है, and for the subsequent business is रुपिस पार, और अगले हर km की लिए क्या लगता है रुपिस पार, मांगी लिए आपको 3 km जाना है, तो पहले km की लिए आपने 8 रुपिस लिए, अगले 2 km की लिए आपने 5 रुपिस लिए रुपिस लिए, अगले हरे, आपको 5 km जाना है तो पहले की लिए 8 और बागी चार की लिए 5, मतब 2020 की लिए आपने याना पर उसके लामे खुद ते रखा है आपकी भूप में देखना, कि जो डिस्टेंस कवर हुआ है आपको उसे x लेना दिया और जो टॉटल फियर से भुभाई लेना है, आपको इसका linear equation बतानी है उसका ग्राफ देखना, तो डिस्टेंस कवर्ड आ गया as total fare बागी अब total fare according to question की total fare कैसे निखलेगा, पहले किलोमेटर की लिए तो यह जो पिस है, बागी कितने रहे गया, total कितने थे x किलोमेटर, एक किलोमेटर का देने रिख दिया, बागी रहे गया हमारे x-1 किलोमेटर, इसको कितने रुपे के हिसाब से देने हैं हमने 5 रुपिस के हिसाब से, समझाया, फिप total दिया कि हमने किराया कितना दिया, पहले किलोमेटर के लिए तो 8 रुपे दिया, और total किलोमेटर से x, 5x minus 5 y is equal to 5x plus 3 या फिर इससे बोल चते है 5x minus y plus 3 equal to 0 this is the linear equation या यह हमारी linear equation of this condition तो हमने linear equation ही कहा दे अब इसी कहा आपको graph बनाना है graph बनाना है आपको इस सम में दिखाया है किस तरह से बनाना है x, y, t value निकाले think point निकाले है उसे आप इसका graph बनाना है आप इससे करेंगे तो आपका हमबग है chapter number 4 जो है आप अच्छे से revise कर लेंगे ओके, thank you